ओम शांति। 17 March 2020 के ईश्वरीय महावाक्य। पहले सुनते हैं आज की मुख्य Points. बाबा ने कहा, बाप है रचयिता, उनकी याद में तुमको कभी रुकना नहीं है। इस याद की यात्रा को प्रीत की यात्रा भी कह सकते हैं। जितना प्यार से तुम इस यात्रा पर रहेंगे उतना पवित्र बनते जाएंगे। यह वही गीता एपिसोड चल रहा है, इसको विनाश काल भी कह सकते हैं। ऐसे समय पर तुमको विपरीत बुद्धि नहीं, प्रीत बुद्धि बनना चाहिए। ब्राह्मण बच्चों में सारा मदार प्रीत और विपरीत का ही है। बाबा हमें अविनाशी ज्ञान रत्नों का दान कर रहे हैं, तो उनसे कितनी प्रीत होनी चाहिए। जिनकी बाप से जैसी प्रीत है उतना ही वह सर्विस में मददगार बनते हैं। प्रीत बुद्धि ही विजयंती बनते हैं। बाप से प्रीत होगी तो बाप को याद भी करेंगे, याद से ही विकर्म विनाश होंगे और दूसरों को भी कल्याण का रास्ता बताएंगे। याद में रहने वालों की बुद्धि गोल्डन एज बन जाएगी और अगर दूसरों की तरफ बुद्धि भटकती रहेगी तो तमो प्रधान ही रहेंगे। बाबा ने प्रीत बुद्धि की निशानी भी बताई, कहा वह धारणा भी करेंगे और सबके ऊपर रहम भी करते रहेंगे। विपरीत बुद्धि से तो नाम रूप में फंसने की बांस आती रहेगी। देहधारियों से प्रीत रखना नुकसानकारक है। और लास्ट में बाबा ने कहा, अभी तुमको बहुत अच्छा रूहानी धंधा मिला हुआ है, तो सुबह शाम इस सर्विस में लग जाना है। तुम्हें चलते चलते किसी भी बात में रूठना नहीं चाहिए। अब सुनते हैं मुरली को विस्तार से।
ओम शांति। अब यह फुल मुरली सुनने के लिए यूट्यूब पर टाइप करें पानीपत मुरली और साथ में आज की डेट भी डालें। वहाँ आपको एक पिंक कलर का पेज मिलेगा, उसको ओपन करें या फिर आप नीचे कमेंट सेक्शन में दिए लिंक को भी ओपन कर सकते हैं।